नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जो आपका CGPDTM का मेंस का पेपर हुआ था, स्पेशली पेपर वन, उसका आंसर कीज रिलीज़ कर दिया गया है, चाहे वो 25 जनवरी का पेपर हो या फिर आपका 5 फरवरी का। ये 25 जनवरी का क्वेश्चन पेपर है और ये आपका 5 फरवरी का क्वेश्चन पेपर है। दोनों ही क्वेश्चन पेपर आपको अपने उसमें लॉगिन करेंगे, आपको वहाँ पर शो हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों क्या करना है, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और साथ साथ Telegram Channel पर भी शेयर कर दिया है। आप जा करके डायरेक्ट उस लिंक को ओपन करिए। जब ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का ओपन होगा, ये आपके सामने स्क्रीन पर है। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना होगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर सिक्योरिटी पिन। इसको एंटर करने के बाद आप जब सबमिट करेंगे तो ऊपर आपकी डिटेल शो करेगा। एक जगह लिखा होगा रिस्पॉन्स शीट, उसके आगे व्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका क्वेश्चन पेपर खुल जाएगा और नीचे उसके ऑप्शन होंगे चैलेंज और व्यू। तो पहले आपको चैलेंज करना होगा, जब आप चैलेंज कर लेंगे उसके बाद उसके जस्ट बगल में व्यू वाला ऑप्शन है, वो आपको तभी शो होगा कि आपने क्या क्या क्वेश्चन पर किस आंसर की को चैलेंज किया। तो बेसिकली इन्होंने जो नोटिस दिया है, नोटिस में भी हम आपको दिखा देते हैं। नोटिस में इन्होंने क्या बोला है, आपके जो आंसर कीज़ हैं वो 11 फरवरी से 13 फरवरी तक आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। कैसे चैलेंज करना है ये जब आपको याद होगा प्रीलिम्स का जब आपका रिजल्ट आया था तब उस टाइम पर भी आंसर की आई थी, कुछ इसी तरह से आई थी। मैंने आपको वो पूरा डिटेल में बताया था कि आपको कैसे अपने स्कोर्स चेक करने हैं, कैसे आपको आंसर की इसको चैलेंज करना, मतलब किसी में आपको ऑब्जेक्शन है तो आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं, कैसे करना है पूरा प्रोसीजर बताया हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब पहली चीज़ तो मैं आपसे यहाँ सबसे बोलूँगा, आप लोग सब लोग अपना एक बार मैच कर लीजिए कितना आपका स्कोर बन रहा है। अपना स्कोर यहाँ पर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपका कितना स्कोर बन रहा है। इसके साथ साथ आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, उसमें आप हमें बताइए कि मेरा इतना स्कोर बन रहा है। फिर उसके बाद फिर कुछ और आगे का फर्दर कुछ ना कुछ सोचा जाएगा कि एक और प्रेडिक्शन करेंगे, देखेंगे कि कट ऑफ किस रेंज में जाने की उम्मीद है, क्योंकि पेपर वन बहुत सारे कैंडिडेट्स ने अच्छा खासा स्कोर किया है। तो वहाँ पर ये देखना है, मुझे ये पता करना है कि कितना आप लोगों का स्कोर आ रहा है। ये तो बात हो गई, आपके सामने है ये एप्लीकेशन नंबर और ये डेट ऑफ बर्थ डाल के लॉगिन कर लेंगे, आप लोग सब लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये आपका पेपर वन है 25 जनवरी 2024 का। कैसे आपको चेक करना है मैंने ऑलरेडी बताया है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन की आईडी यहाँ पर दी गई है two seven two one seven one six seven six. आप क्वेश्चन आईडी देखिए और देखिए उसका कौन सा ऑप्शन आईडी करेक्ट है, तो जो करेक्ट होगा वो आप यहाँ पर मैच कर लीजिए। और आपने क्या चूज़ किया, यहाँ पर आपने कुछ भी नहीं चूज़ किया है। जिसका भी एग्जाम क्वेश्चन पेपर है मैं उनकी बात कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए आपने क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सेलेक्ट किया है, यानी कि ये वाला ऑप्शन नंबर फोर ये वाला, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैच करना होगा कि इसमें कौन सा, इस क्वेश्चन आईडी का कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो आप देख लीजिएगा तीसरा सही है कि चौथा सही है कि पहला सही है कि दूसरा। तो आप इस तरह से मैच करिए, सारे के सारे जितने भी आपके करेक्ट हो रहे हैं उनको एक जगह लिखिए। मान लीजिए सपोज आपने पचास अटेम्प्ट किए हैं, जिसमें कि आपको पता है कि मेरे 40 सही हैं तो 40 इंटू वन कितना हो गया 40, और उसके बाद 10 आपके गलत हैं तो 10 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, क्योंकि 0.25 का निगेटिव मार्किंग है तो वो हो जाएगा आपका 2.5। तो 40 में से 2.5 माइनस कर दीजिए, यानी कि स्कोर आया आपका 37.5। तो इस तरह से पूरा आपको चेक करना है। ये आपका पेपर टू है, पाँच फरवरी दो हज़ार, सॉरी पेपर वन है, लेकिन जो री एग्जाम हुआ है वो है पाँच फरवरी 2024 का। तो अब आप देख लीजिए दोस्तों आंसर की आ गई हैं। अब होपफुली जो आपका मेंस का जो पेपर टू बचा है उसका सीधे ये आपको अब रिजल्ट देंगे। मतलब बेसिकली जो मेंस का आपका पेपर हो चुका है उसका पूरा आप ये रिजल्ट देंगे। पेपर टू का आंसर की तो ऐसा सच आना नहीं है, सीधे ये आपको रिजल्ट देंगे। ये आपके सामने क्वेश्चन पेपर है, सब कुछ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर डिटेल में बता दी कैसे आपको करना है। बहुत सिंपल है, ऐसा कोई डिफिकल्ट नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक बार इनका नोटिस देख लेते हैं कि इन्होंने नोटिस में क्या रिलीज़ किया है। तो ये देखिए दोस्तों, ये आपके सामने है स्क्रीन पर, यहाँ पर लिखा हुआ है पब्लिक नोटिस 11 फरवरी 2024, display of provisional answer keys and question paper with recorded responses for answer key challenge for mains examination paper one and paper two phase two, basically phase two. अब यहाँ पर इन्होंने बोला है कि इतने सेंटर में आपकी इतनी सिटी में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था। पेपर वन यहाँ पर इन्होंने बोला है कि 25 जनवरी 2024 और 5 फरवरी 2024 को हुआ है। पेपर टू डिस्क्रिप्टिव था, ये भी 25 जनवरी और 5 फरवरी दोनों, दोनों ही दिन हुआ है। Provisional answer keys for the mains examination along with the question papers with recorded responses have been uploaded on the website. तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इस लिंक पर, लिंक मैंने आपको दे दिया है। The procedure for the challenge of the answer key is enclosed in annexure one, अभी दिखा देते हैं। Those candidates who are not satisfied with the answer key may challenge the same by paying a fees of rupees two hundred per question challenge as a non refundable processing fees, यानी कि आप पे करेंगे तो ये वापस नहीं मिलेगा। The details for answer key challenges are given below. ये आपको पता है ये कब तक का आपको ड्यूरेशन दिया गया है, 11 फरवरी से 13 फरवरी 2024 रात में 11 बजे तक। और यहाँ पर क्या लिखा है, मेंस पेपर वन ओनली, ठीक है, क्योंकि पेपर टू तो आपका डिस्क्रिप्टिव था। Payment for the processing fee में भी पे, ये तो इससे कोई मतलब नहीं है। चलिए आगे देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। No challenge will be accepted after 13 फरवरी। अब ये देखिए इन्होंने प्रोसीजर दिया है क्या करना है आपको। Procedure for challenge of answer key, आपको लिंक जो मैंने दिया उसको ओपन करिए, फिर click challenge regarding answer key, log in with your application number, date of birth, security pin. फिर देखिए मैंने आपको बताया यहाँ पर लिख के आएगा आपका चैलेंज, आप उस पर क्लिक करिए। You will see the question ID in the below sequential order for the mains examination paper one only, ठीक है। ये देखिए इस सीक्वेंस में आपको क्वेश्चन पेपर पूरे सेक्शन मिलेंगे, सेक्शन एक से बीस क्वेश्चन आपको जीके, करंट अफेयर्स, फिर ऐसे इस तरह से पूरा आपको मिलेगा। आप उसके बाद क्वेश्चन आईडी से ऑप्शन आईडी मैच कर लीजिए, देख लीजिए कौन सा करेक्ट है। जो करेक्ट है, अगर आपको लग रहा है कि आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर गलत है, ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, तो आपका जो उनका पूरा प्रोसीजर है उसी प्रोसीजर के थ्रू जा करके उसको टिक करिए और बोलिए कि ये आपका गलत है, आगे आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। पूरा प्रोसीजर यहाँ पे दिया है और उसके सपोर्ट में आपको कोई ना कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। पीडीएफ फाइल हो सकती, इमेज हो सकती, कुछ भी आप चाहें तो, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है all documents to be put in a single PDF file. अगर मान लीजिए चार पांच क्वेश्चन में आपको ऐसा लग रहा है गलत है, तो आप उन सारे क्वेश्चन का इमेज आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसे भी आप जहाँ चाहें कहीं से मिल रहा है, आप गूगल पे सर्च करिए, किसी वेबसाइट पे मिल रहा है, वहाँ से आप उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उनको सबको आप पूरा कंबाइन कर दीजिए, मर्ज कर दीजिए और पूरा एक सिंगल पीडीएफ फाइल बना दीजिए, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, उसके बाद यहाँ पर save your claim and submit करना होगा, बस दैट्स इट. बहुत सिंपल प्रोसेस है, ऐसा और कुछ भी नहीं है। तो ये फाइनली आपके आंसर की रिलीज़ हो गई है, पेपर आपके पास आ ही गया होगा, आप सब लोगों को दिख ही गया होगा कि आपका जो पेपर है। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, वो ये है कि मैंने आपसे बोला है आपको हमें कमेंट करके बताना है दोस्तों कि आपका स्कोर कितना आ रहा है। बाकी कोई जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you very much and thank you for watching.